हेलो स्टूडेंट्स, आज हम Science सब्जेक्ट के चैप्टर नंबर वन का स्टार्टिंग करेंगे। इसमें जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और लॉज कैसे लिखने हैं, उसका मतलब क्या है, ये सिंपल क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन केपलर्स लॉ, इसमें तीन लॉ आपको पूछे जाते हैं, उसका स्टडी आज हम एनिमेशन देख के करेंगे। एक इलिप्स ड्रॉ किया है। जब हम सर्कल और इलिप्स दोनों ड्रॉ करते तो ड्रॉ करने के लिए सेंटर पॉइंट हमें ड्रॉ करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट रहता है। तो यहाँ पे जो सर्कल है, जो सर्कल ड्रॉ करने के लिए एक सेंटर पॉइंट लगेगा, उस सेंटर पॉइंट को हम कहेंगे फोकस पॉइंट। और यहाँ पे जो इलिप्स है, ये इलिप्स ड्रॉ करने के लिए हमें दो सेंटर पॉइंट लगते हैं, इन दोनों सेंटर पॉइंट को हम कहेंगे फोकाई पॉइंट। और ये दोनों भी सेंटर पॉइंट जो है, ये अब यहाँ पे हमने प्लॉट किए हैं मेजर एक्सिस पे। मेजर एक्सिस मतलब लार्जर एक्सिस। यहाँ पे देखिए जो इलिप्स है, इन दोनों पॉइंट को हम कहेंगे फोकाई पॉइंट। कहाँ पे है वो? मेजर एक्सिस पे। और परपेंडिकुलर एक्सिस जो छोटा एक्सिस है उसे कहेंगे हम माइनर एक्सिस। इस बेसिक स्टडी के बाद में हम यहाँ पे देख ले Kepler's first law. Kepler's first law क्या है? The orbit of a planet is an ellipse with the sun at one of foci. अब यहाँ पे प्लानेट और सन ये दोनों हमने इस डायग्राम में प्लॉट किए हैं। ये जो येलो कलर का पोर्शन है इसे हम सन कहेंगे, और ये जो रिवॉल्विंग ब्लू कलर का पार्ट है इसे हम अब प्लानेट कहेंगे। ये प्लानेट, इसका जो मेजर एक्सिस है, इस मेजर एक्सिस पे दो फोकाई जो होते हैं उसमें से हमने एक फोकस पॉइंट, एक फोकाई पॉइंट यहाँ पे कंसिडर कर लिया। और उस फोकस पॉइंट के ऑर्बिट में जब ये प्लानेट रिवॉल्व होगा तो ये एक इलिप्स क्रिएट करेगा। ये केपलर्स फर्स्ट लॉ में बोला गया है। ओके, देखिए द ऑर्बिट ऑफ प्लानेट मतलब जो ऑर्बिट है प्लानेट का इज एन इलिप्स, ये क्या है? इलिप्स है विथ सन, किसके अराउंड? सन के around, at one of foci, एक फोकाई पॉइंट पे। ओके, इसे हम कहेंगे फर्स्ट लॉ ऑफ केपलर्स। इसके बाद में सेकेंड लॉ ऑफ केपलर्स क्या है? देखिए the line joining the planet and the sun sweeps equal area in equal interval of time. अब यहाँ पे दो पॉइंट आपको कंसिडर करने, एक तो है एरिया और दूसरा है इक्वल टाइम। ओके, तो यहाँ पे डिटेल में अंडरस्टैंड करने के लिए हम एक डायग्राम यहाँ पे ले लेते हैं। ये डायग्राम मतलब क्या होगा, ये ऑर्बिट हो गया। किसका ऑर्बिट? यहाँ पे देखिए ये जो प्लानेट है यह रिवॉल्व हो रहा है, इस प्लानेट का ऑर्बिट कैसा रहता है? इलिप्टिकल। ये हमने केपलर्स फर्स्ट लॉ में देख लिया। तो ये एक सन हो गया ब्लैक पॉइंट, और ये प्लानेट हो गया। इन दोनों को हम एक ब्लैक लाइन से ज्वाइन करते हैं। अब ये प्लानेट मूवमेंट करेगा यहाँ पे, तो मूवमेंट करने के बाद बाद में हमने और एक लाइन ज्वाइन कर ली और एक एरिया यहाँ पे फॉर्म हो गया। अब इस एरिया को हम कहेंगे एरिया वन। ये जितने टाइम में ट्रैवल करता है उसे हम कहेंगे इंटरवल। ओके, इसका जो इंटरवल रहेगा, जो टाइम रहेगा, उससे इसने क्या किया, ए वन एरिया कंप्लीट कर लिया। इसके बाद में देखिए ये प्लानेट अब यहाँ पे आ गया। अब यहाँ पे आने के बाद ये अगर मूवमेंट करेगा तो यहाँ से फास्ट मूवमेंट करेगा, क्योंकि ये जो डिस्टेंस है फोकाई पॉइंट से ये अब कम है। तो फास्ट मूवमेंट करने के बाद में ये यहाँ पे आता है इक्वल टाइम पीरियड में। ओके, तो यहाँ पे भी हमने उसे दो लाइन में ज्वाइन कर लिया और यहाँ पे एक एरिया बन गया। तो यहाँ पे पहला जो एरिया था, जितने टाइम में एक जगह से दूसरी जगह पे वो प्लानेट गया था, वही एरिया यहाँ पे भी फॉर्म हो रहा है। तो केपलर सेकेंड लॉ में क्या बोला है, ये जो दोनों एरिया है ये दोनों एरिया सेम रहेंगे। The line joining the planet and the sun, यहाँ पे प्लानेट में और सन में हमने लाइन ज्वाइन कर ली दो इंटरवल में। ओके, और उसके बाद में एरिया इज इक्वल कहाँ पे, इंटरवल ऑफ टाइम। तो इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम होना चाहिए, वहीं पे एक एरिया और ये सेकेंड एरिया इक्वल रहेगा। यहाँ पे इस डायग्राम में भी देखिए, जो शेडेड पोर्शन है हर एक शेडेड पोर्शन का एरिया सेम रहेगा। यहाँ पे एरिया मैक्सिमम है, यहाँ पे एरिया मिनिमम है, ऐसा नहीं होगा, तो एरिया सेम रहेगा जब ये इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम से रिवॉल्व होगा। ये हो गया केपलर्स सेकेंड लॉ। नेक्स्ट है केपलर्स थर्ड लॉ। यहाँ पे एक इलिप्स हमने कंसिडर कर लिया, तो इलिप्स ड्रॉ होने के लिए हमें चाहिए दो एक्सिस, ये हो गया माइनर एक्सिस और ये हो गया मेजर एक्सिस। ये मेजर एक्सिस पे दो फोकस पॉइंट रहते हैं और माइनर एक्सिस के राइट साइड में और लेफ्ट साइड में जो डिस्टेंस रहेगा उस डिस्टेंस को हम कहेंगे रेडियस, और इस रेडियस को हम मीन डिस्टेंस भी कहेंगे। ओके, ये हो गया मीन डिस्टेंस। तो Kepler's third law, third law क्या स्टेटमेंट है ये अब हम रीड करेंगे। The square of its period of revolution around the sun is directly proportional to the cube of mean distance of a planet from sun. अब इस स्टेटमेंट को हम मैथमेटिकल फॉर्मूला देंगे। देखिए, square of its period of revolution, period of revolution मतलब कितना टाइम लगता है, स्क्वायर मतलब जो टी है उसके ऊपर हम टू लगाएँगे। ओके, वो हो गया स्क्वायर। बाद में ये जो टी स्क्वायर है, ये टी स्क्वायर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किस चीज़ के, तो मीन मेजर एक्सिस पे जो मीन है इसका क्यूब। ओके, तो अब यहाँ पे देखिए ये होगा T square is proportional to R cube, ये हो गया क्रिपलर्स थर्ड लॉ। ओके, तो यहाँ पे आपको और एक पीडीएफ भी इस ग्रुप पे सेंड की जाएगी, उसमें तीनों लॉ दिए हैं, वही लॉ आपको एग्जामिनेशन में लिखने हैं। जो आज हमने एक्सप्लेनेशन देखा है वही एक्सप्लेनेशन आपको एग्जामिनेशन में लिखने के लिए हेल्पफुल रहेगा। नेक्स्ट लेक्चर में हम Science का और भी जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है वो सब पॉइंट हम इसी एनिमेशन के हेल्प से देखेंगे और मैथमेटिक्स भी सॉल्व करेंगे। तो अगर आपके फ्रेंड्स टेंथ में है, वो इस ग्रुप में नहीं है, तो आप लिंक उन तक शेयर कीजिए और व्हाट्सएप फ्री ग्रुप में ज्वाइन होने के लिए बोल दीजिए। Thank you, all the best.